ओम शांति, आप सबको स्वागत है और हम रिकॉर्डिंग कर रहे हैं 20 अक्टूबर के ईश्वर वरदान की। देखा जाए तो हम अपने जीवन में बहुत बहानेबाजी करते हैं और इन बहानेबाजियों के कारण हम अपने आप को परिवर्तन नहीं कर पाते क्योंकि हम सारा ब्लेम औरों के ऊपर डाल देते हैं, या तो सिचुएशन के ऊपर, या तो व्यक्ति के ऊपर, या समाज के ऊपर, या गवर्नमेंट के ऊपर, या धर्म के ऊपर, या जात पात के ऊपर, या खान पान के ऊपर, या पास्ट में 20 साल पहले क्या होता उसके ऊपर। तो हम कमज़ोर पड़ जाते हैं। तो देखा आज परमात्मा कहते क्या हैं, बहानेबाजी के खेल को समाप्त करने वाले मास्टर दातापन के स्वमानधारी बाबा। स्वमानधारी, selfrespect. जिन बच्चों को बहानेबाजी का खेल आता है वे कहेंगे, क्या कहेंगे? ऐसे नहीं होता तो वैसा नहीं होता, उसने ऐसा ना किया होता तो वैसा ना होता, उसने ऐसा ना बोला होता तो आज मैं यहाँ नहीं होता, आज अगर मेरी माँ ऐसी होती है, मेरे पिताजी ऐसे होते तो मैं ऐसा होता, आज मेरा भाई ऐसा ना होता तो मैं वैसा होता, मेरी वाइफ ऐसी ना होती तो मेरा हस्बैंड ऐसा ना होता। तो हम कितने बहानेबाजी मारते हैं ताकि हम अपने आप को कंफर्ट जोन में रखें। बहुत अच्छा है वो कंफर्ट जोन, इसमें हम बहाने मार करके वेदर को बहाना मार देते हैं, दुनिया को बहाना मार देते हैं, शरीर का बहाना मार देते हैं, तबीयत का बहाना मार देते हैं, ताकि हम अपने कंफर्ट जोन में निकलें। और कंफर्ट जोन से नहीं निकलने का बहाना मारना बहुत आसान है और कंफर्ट जोन से निकलना इतना आसान नहीं है। तो इसलिए परमात्मा कहते हैं इनसे ऐसा किया, सॉरी इसने ऐसा किया, सरकमस्टांस हुआ, बात ही ऐसी थी कि मुझे बोलना पड़ा, चिल्ला के बोलना पड़ा, तेज़ आवाज़ करनी पड़ी, या मुझे गुस्सा करना पड़ा, या मुझे उसको औकात दिखा देनी पड़ी, मुझे ये करना पड़ा, मुझे बोलना पड़ा, या मुझे घोटाला करना पड़ा, या मुझे झूठ बोलना पड़ा। सरकमस्टांस ही ऐसे थे। अब इस बहानेबाजी की भाषा को समाप्त कर दृढ़ प्रतिज्ञा करो कि ऐसा हो या वैसा, लेकिन मुझे तो बाप जैसा बनना है। बाप मतलब परमपिता परमात्मा का पहला बच्चा एडम, जिनको कहते हैं ब्रह्मा बाबा, ब्रह्मा कुमारी इसके ब्रह्मा बाबा, जो कि एडम है। दूसरा सहयोग दे तो मैं संपन्न बनूं नहीं। दूसरा सहयोग दे मतलब क्या है? दूसरा अगर कम कम चलाए तो मैं भी कम चलाऊं, दूसरा अगर झूठ ना बोले तो मैं भी झूठ ना बोलूं, दूसरा अगर मेरी बेइज्जती ना करे तो मैं भी बेइज्जती ना करूं, झूठा अगर ठीक से चले तो दूसरा अगर ठीक से चले, सॉरी दूसरा अगर ठीक से चले तो मैं भी ठीक से चलूं, झूठा अगर ठीक से चले नहीं, दूसरा अगर ठीक से चले तो मैं भी ठीक से चलूं। तो परमात्मा कहते हैं इस लेने के बजाय मास्टर दाता बन सहयोग, स्नेह, सहानुभूति देना ही लेना है। सहयोग करना किसी को अगर कुछ गलत भी कर रहा है लेकिन आप उसको सही दिशा में लाने का सहयोग करो, बिना क्रोध, बिना अहंकार, बिना उसको नीचे दिखाए हुए।
पॉसिबल है। परमात्मा यही सिखाते हैं हमें ब्रह्मा कुमारी इसमें। और आप भी अगर MEDITATION करें, शक्ति अपने अंदर भरें, और अगर आप भी अपने वर्तमान काल में रहें और हर चीज़ के लिए अगर आप शुक्रिया माने, तो आप ये सारे गुणों को, प्योर गुणों को अपने अंदर धारण कर सकते हैं। फिर परमात्मा कहते हैं, इस भावना से मास्टर दातापन के स्वमानधारी बन जाएंगे। कि और कोई आपको रिस्पेक्ट ना करे ना करे, लेकिन आप जब और को रिस्पेक्ट देंगे, चाहे वो कैसे भी हो, तो वो खुद ही आपके सामने झुक जाएंगे। एक समय आएगा, शायद से आज ना झुकें, कल ना झुकें, दस दिन बाद ना झुकें, दस महीने बाद ना झुकें, दस साल तक ना झुकें, लेकिन एक दिन आएगा वो सत्य के सामने झुकेंगे। लेकिन जिस दिन आपने सत्य का मार्ग चुना था, चाहे वो दस साल पहले हो, आप तो शांति में हैं। आपको किसी को प्रूव नहीं करना, क्योंकि सत्य को प्रूव नहीं किया जा सकता और करना भी नहीं पड़ता है, ऑटोमेटिकली हो जाता है। ये भी परमात्मा ही कहते हैं। तो आप निश्चिंत रहें और अपने सत्य के मार्ग पर चलते रहें। इसी के साथ ओम शांति।